हेलो फ्रेंड्स, कैसे सब? उम्मीद है कि सब अच्छे खुश मस्त स्वस्थ होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो चलिए, HTET जो कि है दिसंबर के अंदर आपका होना है, सात और आठ दिसंबर को। सात दिसंबर को आपका जो होना है वो पीजीटी वाला होना है और आठ दिसंबर को आपका जो होना है टीजीटी वाला होना है और पीआरटी वाला होना है, ठीक है। और डेट्स आगे पीछे हो सकती है, वो डिपेंड करेगा, बाद में डेट कई बार एक्सटेंड भी हो जाती है। तो अभी के लिए हमारे पास जो बचते हैं, ये वाला मंथ तो गया, नौवां, दसवां और ग्यारहवां, अक्टूबर और नवंबर दो ही महीने हैं, दिसंबर में तो आपका एग्जाम ही है। तो इसमें आप कैसे प्रिपरेशन करोगे, क्योंकि HTET TGT math की हम बात कर रहे हैं, पीजीटी का मैं अलग से वीडियो बना चुका हूं, अगर नहीं देखा तो देख लेना, सिलेबस पूरा डिस्कशन किया हमने दो हज़ार चौबीस का, कैसे कैसे हम करेंगे, ठीक है। अब बात आती है टीजीटी की, क्यों वैसे तो ये इजी है बट इसमें थोड़ा सा चेंजेस हुआ है सिलेबस के अंदर, वो देख लो पहले तो लास्ट टाइम क्या चेंजेस हुआ था उसके अकॉर्डिंग हम इस पर पूरी बात करेंगे। और ये वाला HTET क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये भी आप थोड़ा सा इस चीज़ को ध्यान में लो, ठीक, क्योंकि ये वाला जो HTET है ना, एक बार आपने क्वालिफाई कर लिया तो आप लाइफ टाइम की आपको वैलिडिटी मिल जाएगी, ठीक है। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले फाइव ईयर की वैलिडिटी थी, उसके बाद सेवन ईयर की वैलिडिटी थी, बट अब क्या किया इन्होंने, अभी जो पीछे भर्ती गई है एचपीएससी वाली, आपको पता होगा पीजीटी की, टीजीटी की तो अभी तक आई नहीं है, हो सकता है नेक्स्ट कभी आ जाए। लास्ट टाइम दो हज़ार तेईस में टीजीटी की <clears throat> मेवात कैडर की आई थी, ठीक है, एचएसएससी की, उसकी भी हमने प्रिपरेशन करवाई थी, एचएसएससी वाला जो कोर्स है एप्लीकेशन mission dsssb के ऊपर, ठीक है। अब बात करते हैं कि <clears throat> ये वाला जो HTET है ना, जो अभी ये एचपीएससी वाला जो पीजीटी वाला हुआ है, उसमें क्या किया था, जो जितने भी HTET पिछले क्वालिफाई थे दो हज़ार बारह वाले, जो जिनकी वैलिडिटी खत्म हो चुकी थी, सेवन ईयर की वैलिडिटी थी, उन जैसे कि दो हज़ार सोलह में क्वालिफाई हुआ था, दो हज़ार तेईस तक उसकी वैलिडिटी खत्म हो गई, बट उन सबको मौका मिला था फॉर्म अप्लाई करने का। तो एक बार आप HTET क्लियर करके रख लो ताकि आप लाइफ टाइम वैलिडिटी आपके पास हो, कभी भी नेक्स्ट आपको HTET को क्लियर करने की जरूरत ना हो, ठीक है। और जो है ना आगे आप डायरेक्ट जैसे ही भर्ती आती है आप अप्लाई कर सको, तो इसीलिए ये वाला HTET काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। चलिए आगे सिलेबस करने से पहले आप थोड़ा सा ये वाला देख लो कि आपका जो टीजीटी के अंदर जो पोर्शन होता है, जैसे पीजीटी के अंदर होता है वैसे ही इसके अंदर होता है। थर्टी थर्टी मार्क्स का क्या क्या आता है, कॉमन पोर्शन हमारे पास सिक्सटी मार्क्स का होता है, जिसमें हमारे पास थर्टी मार्क्स का चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी आएगी, थर्टी मार्क्स की आपकी जिसमें हिंदी पंद्रह नंबर की, पंद्रह नंबर की इंग्लिश आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाता है मेरा थर्टी मार्क्स का। उसके बाद दस नंबर का आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जिस जो कि arithmetic and numerical ability, reasoning ability दस मार्क्स की आएगी, Haryana GK and awareness ten marks की, तो टोटल यहाँ पे हो जाते हैं थर्टी। सिक्सटी मार्क्स का जो है आपका सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट स्पेसिफिकेशन, जो कि आपका मैथ आने वाला है, ठीक है। तो ये वाला हो गया। तो यहाँ पे नब्बे नंबर का जो है आपका कॉमन आने वाला है, कॉमन पोर्शन और 60 का आपका मैथ आने वाला, ठीक है, मैथ्स हो गया, तो 150 हो गए और 150 ही मिनट वहां पे मिलते हैं आपको, ठीक है। 150 मिनट मतलब ढाई घंटे आपको मिलेंगे एक क्वेश्चन के लिए। नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होती, इसलिए बोलता हूं एक बार क्वालिफाई करके आप रख लो टीजीटी वाला, ताकि आपको आगे जो भी भर्ती आए तो आप पहले से प्रिपेयर रहो कि मेरा htet क्वालिफाई है, लाइफ टाइम की वैलिडिटी, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। चलिए जी, अब हम बात करते हैं इसके सिलेबस के ऊपर। जो वेबसाइट के ऊपर जो सिलेबस दिया हुआ है htet TGT mathematics का, वो इस टाइप से दिया हुआ है, ठीक है। ये सारा मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, वो जो वेबसाइट के ऊपर जो सिलेबस दिया हुआ है, बट इसको हम डिटेल के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखो आप, ये, ये रहा, ठीक है, htet TGT math 2024 ये सिलेबस है, जिसमें कॉमन का सिलेबस भी है, वो भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और थोड़ा सा आप नीचे जाते हो तो ये लैंग्वेज कॉमन का सारा आ गया, उसके बाद यहाँ पे जनरल स्टडीज वगैरह आ गया, और उसके बाद थोड़ा सा नीचे जाओगे तो मैथ का सिलेबस है, ठीक है, जिसमें तीन पार्ट में इन्होंने डिवाइड किया हुआ है, ठीक है, ए, बी और सी। तो इसको हम क्या करेंगे, चैप्टर वाइज एनालिसिस करेंगे इसका, चैप्टर कौन कौन से बनते हैं, क्योंकि इसके अंदर देखो क्या दिया हुआ है, Roman numerals, whole number, natural number, integer, rational, मतलब एक एक छोटी से छोटी चीज जो इन्होंने यहाँ पे लिख दिया। बट इसमें से हम क्या करेंगे, देखो cube and cube root, square and square root है ना, तो हम एक एक चीज को जो है ना डिफरेंशिएट करके चैप्टर वाइज उसको डिवाइड करेंगे कि कौन कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, ठीक है। ये आपको सारा टेलीग्राम ग्रुप mission dsssb के अंदर मैं वैसे मैंने डाला हुआ है। ये जो वेबसाइट के ऊपर सिलेबस आया था वो मैंने डाल दिया टीजीटी और पीजीटी दोनों का, टीजीटी का और पीजीटी का 2023 का पेपर भी इसमें मैंने अपलोड कर दिया। टेलीग्राम ग्रुप मिशन रीडर प्लस भी ज्वाइन नहीं किया था कर लेना, ठीक है। एक बार मैं इसको आ, मैं आपको बता देता हूँ, ये देखो ध्यान से, ये पार्ट ए है, ये पार्ट बी है, ये पार्ट सी, ठीक है, जिसमें पार्ट ए में number system, arithmetic and trigonometry है। तो इनको हम एक बार चैप्टर वाइज डिवाइड करेंगे, जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस है, डिस्काउंट है, ठीक है, टाइम एंड वर्क है, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट है, ठीक है, ये रैशनल इरेशनल नंबर और ये सारा हम एचसीएफ एलसीएम है। तो अलग अलग चैप्टर वाइज मैंने डिवाइड किया हुआ, वो मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैंने पीएचडी के अंदर बताया था algebra and statistics and probability है, तो ये किस लेवल का आपको करना है, geometry, coordinate geometry and mensuration है। तो इसके अंदर भी सर्कल है, क्वाड्रिलेटरल है, ये सारे पॉलीगन है, ये सारे चैप्टर जो है कैसे कैसे हम इसको डिवाइड करेंगे, टोटल कितने चैप्टर बनते हैं वो देख लो, आपको ईजी हो जाएगा। ऐसे देखने में ना समझ में नहीं आता कि भाई कौन सा चैप्टर करना है, कैसे करना है, तो ऐसे देखने में सब चीज समझ में आ जाएगी कि टोटल नंबर ऑफ चैप्टर हमने कितने करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट चैप्टर हमारे पास जो रहता है वो है नंबर सिस्टम, ठीक है, मतलब जो यहाँ पे देखो नंबर सिस्टम, ठीक है। तो नंबर सिस्टम हम नंबर सिस्टम के अंदर ये सारा हम natural number, whole number, integer हो गया, रियल नंबर हो गया, कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया, ये सारी चीजें हम इसके अंदर पढ़ेंगे।
इसके अंदर ही हम एचसीएफ और एलसीएम भी देखेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास square root and cube, next हमारे पास रेशो एंड प्रोपोर्शनल का थर्ड चैप्टर, परसेंटेज का है फोर्थ, प्रॉफिट एंड लॉस का फिफ्थ, टाइम एंड वर्क का six chapter, trigonometry ratio and identities का seventh number chapter, height and distance का एट्थ नंबर चैप्टर। अब ये वाले जो टॉपिक है ना, ये यहाँ पे ये वाला ट्रिग्नोमेट्री और हाइट एंड डिस्टेंस, ये हम इलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल का करेंगे, ठीक है ना। तो ये कुछ चैप्टर होंगे जो कि हम नाइन्थ टेंथ लेवल के करेंगे, क्योंकि नाइन्थ टेंथ लेवल में ही आता है वो। बट इसके जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, थोड़े से हाई लेवल के पूछे जाएंगे, तो इलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल का हम ये वाला करेंगे, ठीक है। तो आगे चलने से पहले, क्योंकि आगे और भी चैप्टर है हम सारे डिस्कस करने वाले हैं, आगे चलने से पहले एप्लीकेशन के अंदर एक बार मैं आपको लेके जाता हूं, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे साइड में आपको एप्लीकेशन शो होती रहेगी, मैंने ओपन कर लिया, ठीक है। एप्लीकेशन mission DSSB अगर डाउनलोड नहीं की हुई तो कर लेना, ठीक है। इसके अंदर मैंने ओपन कर रखा है, तो यहाँ पे स्टार्टिंग में ऊपर आपको मिल रहा है HTET TGT math का 2024 का कोर्स। इस पे क्लिक करेंगे, कंटेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सब कुछ देखने को मिलेगा, जिसमें सारे प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, सब कुछ है। तो थर्ड फोल्डर है चैप्टर वाइज वीडियो लेक्चर। तो हमने क्या किया है सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है, जो सिलेबस था ना यहाँ पे, इस जो लाइन बाय लाइन सिलेबस दिया हो उसके अकॉर्डिंग हमने चैप्टर यहाँ पे डिवाइड कर लिया। तो उस चैप्टर के अकॉर्डिंग ही हमने यहाँ पे फोल्डर बना दिए, आपको शो हो रहा होगा। तो जैसे फर्स्ट फोल्डर है नंबर सिस्टम, तो इसमें सारा नंबर सिस्टम जितना भी है ना हमारा, ये सारा आ जाएगा। एक मिनट, देखो नंबर सिस्टम, जिसमें रियल नंबर, जिसमें रियल नंबर के देखो दो घंटे का लेक्चर है, जिसमें ये सारा रैशनल इरेशनल ये सारा इसकी गाथा होगी। इसके बेस पे काफी सारे क्वेश्चन होंगे, प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन भी हैं, और उसके बाद शॉर्ट टेस्ट भी हैं, इसके छह शॉर्ट टेस्ट हैं, इनके भी वीडियो सोल्यूशन है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये वाले वो क्वेश्चन है शॉर्ट टेस्ट में जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए होते हैं, वो वाले क्वेश्चन भी हम इसमें डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है square root and cube root, तो इसके तीन लेक्चर हैं टोटल, इनका भी पीडीएफ फाइल है, तो यहाँ पे वही मैं आपको शो करूंगा कि पीडीएफ फाइल आपको कैसे देखने को मिलता है। ऐसे ही third number chapter ratio and proportional, fourth percentage, profit and loss, और ऐसे चलता जाएगा। जैसे प्रॉफिट एंड लॉस में तीन वीडियो हैं, टाइम एंड वर्क में तीन वीडियो हैं, और seven number chapter trigonometry and ratio, जैसे कि मैंने बोला इसमें नाइन्थ टेंथ और इलेवंथ ट्वेल्थ दोनों लेवल हम करेंगे। तो इसमें देखो दो वीडियो हैं दो दो घंटे की, लगभग डेढ़ घंटे की है, एक, एक, एक घंटा चालीस मिनट की है। उसके बाद इसमें भी शॉर्ट टेस्ट हैं, ये देखो आप, और इसके भी वीडियो सोल्यूशन है शॉर्ट टेस्ट के भी, तो ये भी प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन होते हैं। उसके बाद नीचे ट्रिग्नोमेट्री वाला एक अलग से फोल्डर है, उसमें पांच टेस्ट और हैं शॉर्ट, उसके भी वीडियो सोल्यूशन है, टोटल ग्यारह हो गए। और थोड़ा सा नीचे जाओगे तो फुल लेंथ टेस्ट आ जाएगा, थोड़ा सा बैक कर दिया मैंने एक बार।
फुल लेंथ टेस्ट, तो तीन यहाँ पे फुल लेंथ टेस्ट भी हैं। तो हम डे बाय डे अपडेट भी कर रहे हैं और भी इसको कि और भी मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करवा सकें टीजीटी के लिए, ठीक है, ताकि आपके मार्क्स अच्छे आ सकें। क्योंकि होता क्या है ना, कई बार क्या होता है आप 92, 93 या 90 पे अटक जाते हो और एचएसएससी का भी टेस्ट क्लियर कर लेते हो, स्क्रीनिंग का भी, और लास्ट में जब आप जाते हो ना फाइनल सिलेक्शन में तो दो बच्चों का क्लैश हो जाता है, उसमें HTET के मार्क्स देखे जाते हैं। अगर आपके कम है तो उस टाइम आपका सिलेक्शन फिर से रुक जाता है और आपको बहुत ज़्यादा दुख लगता है कि मैं काश HTET में दो चार नंबर एक्स्ट्रा ले आता, आज मेरा सिलेक्शन हो जाता। तो इस बात का भी हमें ध्यान रखना है कि नंबर अच्छे लाने हैं इसके अंदर खास करके, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट हम जाएंगे चैप्टर नंबर नाइन पे, जिसमें है लीनियर इक्वेशन, ठीक है, उसमें दिया हुआ है जिसमें कि factorisation one and two variable, graph of linear equations. तो चैप्टर नंबर नाइन में हमारा आ जाएगा लीनियर इक्वेशन, ठीक है, ये देखो आप, तो इसमें लेक्चर एक है और इसमें फाइव शॉर्ट टेस्ट भी हैं, उनके भी वीडियो सोल्यूशन है, ठीक है, शो हो रहे हैं ना आपको। चलिए जी, और बैक करता हूं मैं, फिर आगे दिखाता हूं आपको। चैप्टर नंबर टेन है पॉलिनोमियल, चैप्टर नंबर इलेवन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, चैप्टर नंबर टेन है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, जिसमें एपी आ जाएगा। बट मैं बोलूंगा इसके साथ साथ ये मेरे पास क्या है, एपी है, प्लस में जीपी प्लस में एचपी भी करो, प्लस में एजीपी, क्योंकि थोड़े से हाई लेवल के वो क्वेश्चन पूछता है आपसे, उसने बोल दिया अर्थमेटिक बट वो भी करो। तो ट्वेल्व नंबर चैप्टर में जब आप जाओगे तो इसमें मैंने पूरा डिस्कस किया हुआ AP GP HP eleventh twelfth level का भी, क्योंकि और इसमें भी शॉर्ट टेस्ट में जाओगे तो आपको पांच टेस्ट मिलेंगे, उनके वीडियो सोल्यूशन। थोड़ा सा नीचे जाओगे फिर एपी मैंने अलग से भी करवाया हुआ, उसके फाइव शॉर्ट टेस्ट हैं, उनके भी वीडियो सोल्यूशन है, दस हो गए टोटल। और उसके बाद दो फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट है फोर्टी सेवन और वन हंड्रेड मार्क्स के, तो इसके भी जैसे आप सबमिट करते हो आपको सोल्यूशन मिल जाता है। उसके बाद इसकी रैंकिंग भी लगती है कि कितने बच्चों ने लगाया और आपका क्या रैंक है। उसके बाद हमारे पास है डाटा हैंडलिंग, फिर है मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, जिसमें स्टैटिक्स, जिसमें मीन मीडियन मोड वाला सारा कॉन्सेप्ट आ जाएगा, ठीक है। इसमें मीन मीडियन मोड के साथ साथ जो है ना आप स्टैंडर्ड डेविएशन भी करोगे, मीन डेविएशन भी करोगे, ठीक है, ये वाला भी साथ में करोगे। तो यहाँ पे जो स्टैटिक्स वाला चैप्टर है ना, ठीक है, तो यहाँ पे चैप्टर नंबर जो फोर्टीन है, यहाँ पे आप देखो इसमें चार लेक्चर हैं टोटल, ठीक है, तो इसमें ये सारा कंप्लीट हो जाएगा स्टैटिक्स का। उसके बाद इसके फाइव शॉर्ट टेस्ट डाले हुए, इनका वीडियो सोल्यूशन नहीं है तो ये भी वीडियो सोल्यूशन मैं जल्दी डाल दूंगा, और फुल लेंथ टेस्ट डाला हुआ है। तो जो जो इसमें पोर्शन अभी पेंडिंग है वो हम डाल रहे हैं, जल, जल्दी से इसमें डाल देंगे। और रिकॉर्डेड सेशन ही आपके लिए बेस्ट है, क्योंकि आप एक मैच्योर पर्सनैलिटी और आपको एक हिंट चाहिए होता है, पहले से पढ़ा तो हुआ है आपने, बट पका पकाया माल चाहिए आपको, एक जगह पे सारा का सारा चाहिए। तो इसलिए आपको एक जगह पे एप्लीकेशन के अंदर videos, PDF file, test series, previous paper solution सारे के सारे, और वीक में फोर डेज डाउट सेशन भी है इसका। जो भी आपके डाउट्स रहेंगे ना, आप ग्रुप में दिखा दूंगा आपको ग्रुप कैसे आप ज्वाइन कर सकते हो। एप्लीकेशन में जैसे आप कोर्स परचेज करते हो, चैट सेक्शन में जाते हो, उसमें आपको ग्रुप का लिंक मिल जाता है। जो भी आप कोर्स परचेज करते हो उसमें उस लिंक से डाउट ग्रुप हमारा ज्वाइन हो जाता है। वीक में फोर डेज होता है, सेवन आवर्स के लिए ओपन होता है, तो उसमें आप डाउट डालते हो, उसमें आपको सोल्यूशन मिल जाता है। फिर हम वीक में वन डे या टू डे लाइव सेशन भी करते हैं, जिसमें आपके जो भी डिस्कशन होती है उसके अकॉर्डिंग नए लेक्चर प्लान करके इसमें डाल देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। तो ये वाला जो है यहाँ पे अगर मैं बात करूं क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी, ये भी इलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल का आपको जो है करना है, और अर्थमेटिक ये भी मेरे पास इलेवेंथ प्लस में ट्वेल्थ लेवल का आपको करना है। और उसके बाद ये वाले दोनों के दोनों, ये दोनों के दोनों चैप्टर, ठीक है, ये भी मेरे इलेवेंथ प्लस ट्वेल्थ लेवल के करने हैं। तो दो चैप्टर ये हो गए, दो ही हो गए, ठीक है। और यहाँ पे इलेवेंथ प्लस में ट्वेल्थ लेवल, दो और दो चार चैप्टर हो गए, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे मैंने जैसे आपको बता ही दिया, ये वाले चैप्टर चार और ये दो छह, छह चैप्टर आपके इलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल के इसमें रहने वाले हैं, ठीक है। तो एक तो ये हो गए, अभी अभी पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त, अभी खत्म नहीं हुई ये पिक्चर, ठीक है। तो अब जो है नेक्स्ट जो है टॉपिक हमारे, ये मैं अपनी तरफ से नहीं बना रहा, जो ऑफिशियल सिलेबस आया है ना बिल्कुल उसमें से एक एक लाइन बाय लाइन, यहां देखो आप लिखा हुआ है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है, डाटा हैंडलिंग, ठीक है, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी जिसमें मीन मीडियन मोड आ जाएगा सारा, प्रोबेबिलिटी आ जाएगी, ठीक है। और इसमें ही देखो हिस्टोग्राम है, बार डायग्राम है, पाई डायग्राम है, ठीक है, पाई चार्ट जैसे वन एंड टू वेरिएबल, ये देखो लीनियर इक्वेशन। तो टॉपिक जो भी है ना हमने अलग से चैप्टर आपके लिए बनाए हैं। जैसे कि अब ज्योमेट्री की हम बात करते हैं तो यहाँ देखो ट्रायंगल एंड इट्स प्रॉपर्टी, ठीक है, ट्रायंगल वाला चैप्टर हो गया, यूक्लिड्स ज्योमेट्री वाला चैप्टर हो गया, ठीक है। एक मिनट, बीच में फोन आ जाता है ना, कई बार दिक्कत हो जाती है, चलो ठीक है। तो एक सेकंड रुकिए बस, ठीक है। तो ये आ गया। अब जो है उसी के बेस पे मैं आपको चैप्टर वाइज सारा का सारा बता रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया यूक्लिड ज्योमेट्री हो गया, ठीक है, ये नाइन्थ टेंथ लेवल का ही है, लाइन एंड एंगल हो गया, ट्राइएंगल हो गया, ये देखो। तो आप चैप्टर नंबर सिक्सटीन पे जाएंगे, ये देखो यूक्लिडियन ज्योमेट्री हो गया, तो इसके अंदर यहाँ देखो दो वीडियो हैं, एक घंटा एक चार मिनट की और एक घंटा चौबीस मिनट का, ठीक है। उनका फिर पीडीएफ फाइल है, उसके बाद छब्बीस और सतासठ क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए हैं, फिर फाइव शॉर्ट टेस्ट है, ये देखो उनके भी वीडियो सोल्यूशन है, ठीक है। तो इतना करने के बाद आपको चैप्टर पूरा माइंड में क्लियर हो जाता है। उसके बाद फुल लेंथ टेस्ट अभी इसका डाला नहीं हुआ, वो मैं डलवा दूंगा, ठीक है। तो हम इस पे काम कर रहे हैं अभी, जो भी इसमें पेंडिंग है वो जल्दी ही आपको मिल जाएगा दस पंद्रह दिन के अंदर अंदर। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट चैप्टर हमारे पास अठारहवां है ट्रायंगल का, ये देखो आप अठारहवां चैप्टर है ट्रायंगल का। उसके बाद उन्नीसवां चैप्टर है क्वाड्रिलेटरल का, फिर है circle and area related to circle, फिर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आ जाएगा इक्कीसवां चैप्टर। तो इक्कीसवां जो चैप्टर है ना, आ, उसके कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है वो आपको प्लस में इलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल का भी आपको करना है। ये वाला चैप्टर जो है इलेवेंथ प्लस में ट्वेल्थ लेवल का करना है, ठीक है, ये वाला चैप्टर। उसके बाद सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम वाला, ठीक है, तो यहाँ पे चैप्टर नंबर 22 पे आप जाओगे तो सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम के अंदर ये देखो आप, इसमें लेक्चर है पूरा डेढ़ घंटे का पूरा कंप्लीट, उसका पीडीएफ फाइल है, प्रैक्टिस के लिए 107 और 50 क्वेश्चन है। फिर फाइव शॉर्ट टेस्ट है, प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है वो डिस्कस किया, उसके बाद उनके भी वीडियो सोल्यूशन है। फिर आपका फुल लेंथ टेस्ट अभी डाला नहीं है इसमें, तो कुछ कुछ मैंने आपको बोला पेंडिंग है, वो इसमें आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करनी है हीरोन्स फॉर्मूला 23 नंबर जो चैप्टर है वो हमने डाला हुआ है। उसके बाद भी हमने दो चैप्टर डाले हुए हैं 24 प्लस में 25, ठीक है। ये कौन कौन से हैं, तो इनइक्वालिटीज प्लस, ठीक है, एक तो इनइक्वालिटी जरूर करना है क्योंकि ग्रेटर देन है, लेस देन है, ये वाली इनइक्वालिटीज बहुत ज्यादा पूछी जाती है कि माइनस इन्फिनिटी से जीरो, यूनियन जीरो से इन्फिनिटी या जीरो से वन, इस टाइप से हमें इंटरवल इसमें बना करके दिखाना होता है, ठीक है। और एक है मेरे पास एलिमेंट्री नंबर थ्योरी, ठीक है, तो आप देख रहे हो 24 नंबर है, इनइक्वालिटीज का चैप्टर है, दो घंटे का, ढाई घंटे का लगभग दो लेक्चर है। उसके बाद तो लास्ट में है नंबर थ्योरी, तो यहाँ पे एलिमेंट्री नंबर थ्योरी का आ जाएगा पूरा कंप्लीट। इसमें भी काफी सारे लेक्चर्स भी हैं और पीडीएफ फाइल्स भी हैं प्रैक्टिस के लिए। तो ये टोटल 25 चैप्टर जो है आपको अच्छे से करने हैं अगर आपको क्वालिफाई करना है तो, ठीक है। बिल्कुल मैंने सिलेबस के अकॉर्डिंग सारा सिलेबस आपको डिस्कस कर दिया चैप्टर वाइज, ठीक है। अगर आप सेल्फ स्टडी भी करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। अब, अब आपको समझ में आ गया। अच्छा, कॉमन पोर्शन में एक एक करके नहीं बताऊंगा, आप देख लेना। पार्ट वन, ठीक है, जिसके अंदर यहाँ पे देखो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी जो कि 30 मार्क्स की आपकी यहाँ पे आने वाली है, ठीक है, उसके जो ए और बी पार्ट है तो यहाँ पे दिए हुए हैं, मैं इसको एक बार हटा देता हूँ नीचे से, ठीक है ना। तो ये आपको सारा देख लो, चाहे स्क्रीनशॉट लेना, इसकी पीडीएफ फाइल आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद लैंग्वेज वन जो है आपकी कितने मार्क्स की आने वाली है, पंद्रह नंबर की यहाँ पे लैंग्वेज वन आने वाली है, ठीक है, हिंदी, और पंद्रह नंबर की आपकी लैंग्वेज टू इंग्लिश आने वाली है, ठीक है। तो ये इनका सिलेबस है, आप देख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पे देखो टेन मार्क्स का आपका ये वाला आने वाला है, जिसमें हरियाणा जीके टाइप सब कुछ होगा। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग दस नंबर का ये आपका आने वाला है। उसके बाद दस नंबर का आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, ठीक है। तो ये आपका टॉपिक है जिसके ये वाले टॉपिक आपको प्रिपेयर करने हैं कॉमन के लिए। तो कॉमन का आपको समझ में आ गया, ठीक है ना। तो एक बार मैं आपको एप्लीकेशन पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे मैंने वेब पे भी ओपन की हुई है, ये देखो। अच्छा, एप्लीकेशन दोनों ही प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है mission DSSSB, चाहे वो आईओएस हो, आपके पास एप्पल का फोन है, आईपैड है, ठीक है, तो उस पर भी अवेलेबल है। अगर आपके पास एंड्रॉइड है तो एंड्रॉइड के ऊपर भी अवेलेबल है mission DSSSB एप्लीकेशन। अगर आप लैपटॉप पे चलाना चाहते हो तो वो भी मैं आपको बताऊंगा अभी। ये मैंने लैपटॉप भी ओपन की हुई है। ऊपर देखो web dot class plus app dot com, web dot class plus app dot com, अभी आप वीडियो देख रहे हो उसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें आपको O R G code last में बताऊंगा कैसे एम डी फिल करना और लैपटॉप पे भी चल जाएगा। तीनों ही प्लेटफॉर्म पे आप देख सकते हो। देखो यहाँ पे HTET का कोर्स है, इसके अंदर एक बार मैं जाता हूँ, ठीक है। एक बार मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ आपको, ये देखो, एक तो ये वीडियो लेक्चर सब कुछ मैंने आपको दिखा दिया। उसके बाद नीचे जाओगे htet के प्रीवियस पेपर है जिसमें 2023 का पेपर मैंने डाल दिया, 2022 का, 21 का, 20 का, 19 का, 18 का, 17 का। उससे पहले के पेपर मैथ और साइंस के कंबाइन होते थे, वो आपको करने की जरूरत नहीं है। उसके 2017 को पहला पेपर था जो सिर्फ मैथमेटिक्स आया था 60 मार्क्स का, उससे पहले मैथ और साइंस कंबाइन आता था, तो उससे पहले के पेपर करने की जरूरत नहीं है। 2023 का सोल्यूशन अभी पेंडिंग है, मैं इसमें डाल दूंगा, इसकी विद आंसर की मैंने पीडीएफ फाइल डाल दिया। उसके बाद थोड़ा सा नीचे जाओगे htet के 2017 से 22 तक के सारे के सारे टेस्ट सीरीज की फॉर्म के अंदर हमने ये सारे टेस्ट भी डाले हुए हैं, आप टेस्ट लगा करके भी चेक कर सकते हो अपनी परफॉर्मेंस को। उसके बाद यहाँ पे 60 मार्क्स के 10 मॉक टेस्ट भी हमने डाले हुए हैं, अभी और भी मॉक टेस्ट आने वाले हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए। जैसे ही मॉक टेस्ट सबमिट करते हो आपको उसका सोल्यूशन मिल जाता है। उसके बाद अर्थमेटिक और रीजनिंग और टीचिंग एप्टीट्यूड के कुछ कुछ हमने चीजें डाले हुए हैं, बट वो फ्री के अंदर है, आपको खुद से ज्यादा प्रिपेयर करना पड़ेगा। वो हमने आपकी कुछ थोड़ी बहुत प्रैक्टिस हो सके उसके लिए डाला हुआ है। तो यहाँ पे ये मैंने आपको सारा बता दिया। अब मान लीजिए कि आ, किसी भी आ, इस पे हम बात कर लेते हैं, जैसे कि चैप्टर वाइज वीडियो लेक्चर की ही बात कर लेते हैं, ठीक है। इसमें जैसे नंबर थ्योरी की बात कर लेते हैं। नंबर थ्योरी में जैसे रियल नंबर है, इस पे क्लिक करोगे पीडीएफ फाइल पे, जो भी वीडियो की पीडीएफ फाइल होती है, तो इस टाइप से आपके सामने पीडीएफ फाइल शो हो जाएगी, ठीक है। तो ये वाला जो भी करवाया हुआ है ना, इसके अंदर जो भी क्वेश्चन डिस्कस किए हुए हैं, ये देखो, ठीक है, जिसके ऑप्शन भी है, तो वो सारे के सारे इसके अंदर आपको शो हो जाएंगे। तो पूरी प्रॉपर पीडीएफ फाइल है ये, जितना भी हमने ये सारा डिस्कस किया हुआ है, इसकी प्रॉपर पीडीएफ फाइल आपको मिल जाती है। इसका भी आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हो, ठीक है, समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं मान लीजिए टेस्ट की, ठीक है। जैसे कि आ, कोई भी आप टेस्ट पकड़ लो, इसमें थोड़ा सा बैक जाते हैं, इसमें जो चैप्टर वाइज टेस्ट दिए हुए हैं ना, तो जैसे कि अब इलेवंथ ट्वेल्थ लेवल के जो है ना उसी पे बात कर लीजिए, जैसे अर्थमेटिक एपीजीपी एचपी का ही है, ये टेस्ट है जैसे, ठीक है, ये टेस्ट है, ठीक है, ये इसका वीडियो लेक्चर है, इसका पीडीएफ फाइल है, उसके बाद टेस्ट है, इसका वीडियो सोल्यूशन है, इसका भी पीडीएफ फाइल है। ये देखो, ये टेस्ट का पीडीएफ फाइल है, टेस्ट अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो सीक्वेंस एंड सीरीज का, तो इसके अंदर अच्छे लेवल के भी क्वेश्चन हमने काफी सारे डाले हुए हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो सके, ठीक है। तो एपीजीपी एचपी का, तो इसका जो टेस्ट है ना, आप टेस्ट देते हो पहले, स्टैटिक्स में आपको दिखा देता हूँ क्या हुआ, अच्छा डॉक्यूमेंट फाइल है ये, ठीक है, आ, ये रहा, ठीक है। ये टेस्ट कितने लोगों ने लगाया हुआ है, जैसे आठ आठ नौ, ठीक है, 800 प्लस लोगों ने जो है ना ये टेस्ट लगाया हुआ है। तो इसमें सबके रैंक भी यहाँ पे देखो शो हो रहे हैं। इस टाइप से आपको रैंक भी शो होता है कि आप कितने पानी में हो, है ना, कि आप, आपको और कितनी अच्छी परफॉर्मेंस करने की जरूरत है। तो टेस्ट कैसे शो होता है वो देख लो।
एप्लीकेशन मोबाइल के अंदर मैं शो करके नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग में हो नहीं पाता, ठीक है। तो इस टाइप से आपके सामने ये टेस्ट आता है, आप लैपटॉप पे भी लगा सकते हो, फोन में भी लगा सकते हो, ये देखो, ठीक है। तो इस टाइप से ये टेस्ट आता है और कितने क्वेश्चन आपने सबमिट किए वो भी आता है, और जैसे आप सबमिट कर देते हो इसका भी वीडियो सोल्यूशन है, और जो फुल एंड टेस्ट है ना उनका जो है जैसे टेस्ट सबमिट करते हो लास्ट में आपको सोल्यूशन उसका मिल जाता है, ठीक है। तो ये तो था टेस्ट। और अब हम बात करते हैं, जैसे कि थोड़ा सा नीचे जाओगे, ये प्रीवियस पेपर आ गए और इनके भी पेपर के भी पूरे के पूरे, जैसे 2022 का जो पेपर हुआ था उसको भी टेस्ट के फॉर्मेट में आप लगा सकते हो। मैं प्रीव्यू प्रीव्यू करता हूँ तो टोटल यहाँ पे देखो 60 क्वेश्चन है आपके, ठीक है। तो 60 क्वेश्चन है, किसी भी क्वेश्चन पे आप जा सकते हो, जैसे सैंतीस, तो ये आ गया। तो ये वो क्वेश्चन है जो आपके पेपर में पूछे गए थे, तो इसके अकॉर्डिंग भी आप जो है ना देख सकते हो। इनके भी नीचे सोल्यूशन दिए हुए हैं, वैसे इसका वीडियो सोल्यूशन तो मैंने करवाया ही हुआ, ठीक है। तो इसको भी आप लगाओगे तो आपको पहले से ही पता चल जाएगा कि, कि, कि कितने टाइम में मैं क्वेश्चन कर पा रहा हूँ, ठीक है ना, समझ में आती बात। और उसके अलावा जो प्रीवियस पेपर सोल्यूशन अभी 2023 का रह गया टीजीटी वाला, वैसे मैंने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया था mission dsssb में, टीजीटी और पीजीटी का, ये दोनों मैं अभी जल्दी ही सोल्यूशन करवा दूंगा। अच्छा, एक चीज और मैंने आपको बतानी है, एप्लीकेशन के अंदर सब कुछ मिल जाएगा, आप देख लेना, खुद से सेल्फ स्टडी भी कर सकते हो, वो आपकी इच्छा है सारी। मेरा बताना फर्ज था कि ये सिलेबस है, ये सब कुछ है। एक चीज और, कुछ लोग ये बोलते हैं कि जो ना जैसे 100 मार्क्स की मान लीजिए हमने जो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन डाल रखे हैं वो भी आप वीडियो सोल्यूशन कराओ, वो हम नहीं करवा सकते, क्योंकि अगर हम वही करवाने लगे तो आप पेपर में कभी भी परफॉर्म नहीं कर पाओगे। हम, हम आपको अपाइज नहीं करना चाहते। अपाइज का मतलब यही है कि आपको हर चीज का अगर वीडियो सोल्यूशन दे दिया आपके लिए तो बहुत ईजी हो जाएगा, पेन चलाने की जरूरत नहीं, आप मोबाइल खोलो उसमें वीडियो देखो, बात खत्म। तो इसीलिए आप खुद से प्रैक्टिस करोगे, खुद से टाइम लगाओगे, टाइम लगेगा क्वेश्चन निकालने में, उसका सोल्यूशन देखो एक बार, second time third time revision करोगे तभी चीजें पक्की होंगी, ठीक है। ये कंपटीशन लेवल है, इसी आपका एकेडमिक लेवल नहीं है, तो इसीलिए आपको खुद से प्रैक्टिस करनी जरूरी है, ठीक है। और ये बाकी सारे कोर्सेज मैंने वैसे आपको दिखाई दिए, ये एप्लीकेशन के अंदर अवेलेबल है, ठीक है, चाहे वो टीजीटी का है, पीजीटी का है, टीजीटी प्लस पीजीटी का और एचएसएससी का। आगे जाके जब आप इसमें क्लियर हो जाओगे तो एचएसएससी के एग्जाम निकलेंगे, ठीक है, स्क्रीनिंग के। अब अगर कोई डीएसएसबी की भी प्रिपरेशन कर रहा है साथ साथ, तो हमने क्या किया, जैसे कि टीजीटी का जो कंबाइंड कोर्स है हमारा डी ट्रिपल एस बी वाला, उसके अंदर जैसे UP, DSSB, Chandigarh, KVS, NVS, HTET, EMRS सारों की तैयारी हो जाएगी। तो कंबाइंड कोर्स आप परचेज कर सकते हो, जिसमें हमने htet का अलग से फोल्डर भी बना दिया, ऐसे ही पीजीटी के अंदर कर दिया, ऐसे ही टीजीटी प्लस पीजीटी के अंदर, और टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। और एचपीएससी का वैसे तो अभी एग्जाम हो चुका है, तो नेक्स्ट कभी भी भर्ती आएगी तो एचपीएससी का भी मिल जाएगा आपको, जो कि लेटेस्ट अभी हमने एचपीएससी का करवाया था कंप्लीट, ठीक है, उसका एग्जाम हो चुका है। यूपी के कोर्स भी अवेलेबल है, वो भी आप देख सकते हो। और बाकी मैंने आपको बोला था लास्ट में कि लैपटॉप पे कैसे चला सकते हो, तो web dot class plus app dot com पे जाना है आपको और O R G code M D डालना है, तो लैपटॉप पे भी आप एप्लीकेशन को चला सकते हो। ये नंबर दिए हुए हैं, कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, नाइन टू फाइव आप कॉल कर सकते हो, ठीक है।
मैं आपको अब दिखाता हूँ वो वाला कि जैसे मान लीजिए आपके कंबाइन कोर्स है ना, ये वाले कोर्स हैं जैसे कंबाइन, ये टीजीटी का है, तो इसमें हमने क्या किया, अलग से फोल्डर बना दिए। देखो आप, डी ट्रिपल एस बी का अलग से फोल्डर है, पूरा डी एस एस बी का, HTET का अलग से फोल्डर। HTET वाले फोल्डर में जाओगे तो सब कुछ HTET का मिलेगा, ठीक है, जिसमें चैप्टर वाइज सब कुछ है। और इसका यहाँ पे क्या बोलते हैं उसे, ये videos, PDF file, test series, previous paper आ गए, टेस्ट आ गए, ये टेस्ट आ गए, ये देखो सब कुछ हमने यहाँ पे डाल दिया है HTET का, ठीक है। तो यहाँ पे जाकर के आप आराम से देख सकते हो। अगर आपको कंबाइन कोर्स लेना है, हर चीज की प्रिपरेशन करनी है, तो कंबाइन कोर्स के अंदर भी जाकर के आप देख सकते हो, ठीक है। तो मैं दोबारा से फिर बता देता हूँ कि जो सिलेबस हमने डिस्कस किया है, तो वेबसाइट पे सिलेबस ऐसा दिया हुआ है जो आपका है, और हमने जो है चैप्टर वाइज उसको डिवाइड करके इस टाइप से आपके सामने रखा है, जो कि आपको प्रिपरेशन ऐसे करनी है। और मैंने सारा आपको एप्लीकेशन में भी दिखा दिया कि कैसे कैसे फोल्डर वाइज हमने डाला हुआ है। कुछ कुछ उसमें चीज़ें पेंडिंग है, लगभग 60-70% कंप्लीट है, 30% अगर पेंडिंग है तो वो जल्दी ही हम उसमें कवर कर देंगे, ठीक है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। अगर आपको चाहिए इसका और भी कंप्लीट एनालिसिस जिसमें हम टॉपिक वाइज करें कि लास्ट ईयर में किस किस साल कौन कौन से चैप्टर से कितने कितने क्वेश्चन आए थे, तो प्लीज कमेंट कर देना, तो नेक्स्ट वीडियो में उसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो जय हिंद, जय Bharat, thank you, thanks for watching.